नमस्कार दर्शकों, आज जो मैं आप लोगों के साथ नुस्खा शेयर करूँगी उसके इस्तेमाल से आप जो है अपने सर से जुए लिखों को बिल्कुल दूर कर पाएंगे। सर में जुए होने का दोस्तों सबसे बड़ा लक्षण होता है कि बार बार आपको जो है खुजली मचती है। जब जुएं आपके सर में आपकी जड़ों पे होती हैं, वो आपको काटती हैं तो आपको जो है इचिंग होती है, खुजली होती है। जुएं हमारे सर में होती हैं और वो हमारा खून चूस कर जिंदा रहती हैं। जुएं लिखों को दोस्तों अपने सर से भगाना आसान बात नहीं होती है। इसके लिए आपको जो है तरह तरह के शैम्पू बदलने पड़ते हैं, तेल बदलने पड़ते हैं और बार बार बालों में कंघी को मारना पड़ता है, लेकिन फिर भी बालों में कहीं ना कहीं थोड़ी सी जुएं रह जाती हैं। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के साथ जो रेमेडी शेयर करूंगी उससे आपके जो सर है उससे सारी की सारी जुएं बिल्कुल खत्म हो जाएंगी, बिल्कुल निकल जाएंगी। तो बिना वक्त ज़ाहिर करे हम इस नुस्खे को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाजू में नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दीजिए ताकि जब भी मैं ऐसा ही कोई न्यू वीडियो आप लोग के लिए लेकर आऊँ उसकी नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो पाए। तो जो हम सबसे पहले चीज़ इस नुस्खे में लेंगे वो है दोस्तों लहसुन यानी कि गार्लिक। गार्लिक के अंदर दोस्तों ऐसे प्राकृतिक तत्व होते हैं जो आपकी जुओं को भगाने का काम करते हैं, क्योंकि इसके अंदर दोस्तों कीटनाशक शक्तियां होती हैं जो आपकी जुओं को, लीखों को बिल्कुल आपके सर से दूर कर देती हैं, क्योंकि इसकी जो स्मेल होती है वो बहुत स्ट्रांग होती है जिससे जुओं को सांस लेने में दिक्कत होती है। तो यहाँ पर हम लहसुन का इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पर हम जो है तीन से चार लहसुन की कलियां ले लेंगे और इनको हम जो है थोड़ा पीस लेंगे। इस तरीके से यहाँ पर हम गार्लिक पेस्ट ले लेंगे। जो आपको दोस्तों यहाँ पर सेकंड इंग्रेडिएंट लेना है वो है लेमन यानी कि नींबू। नींबू के अंदर दोस्तों विटामिन सी होता है जो आपकी स्कैल्प को, आपके बालों की जड़ों को साफ करने का काम करता है और बालों से इचिंग की समस्या को दूर करने का भी ये बहुत अच्छे तरीके से काम करता है। तो यहाँ पर हमें इसको हाफ कट कर लेना है, आधा कटा हुआ नींबू ले लेना है और, और आप ध्यान रखिए कि इसके बीज को आप पहले ही निकाल दें ताकि नुस्खा अप्लाई करते टाइम और इसे बनाते टाइम कोई दिक्कत ना आए। तो हम इसको निचोड़ लेंगे इस तरीके से। और अब जो फाइनल इंग्रेडिएंट यहाँ पर आपको लेना है वो है काली मिर्च। काली मिर्च के अंदर दोस्तों एंटी बैक्टीरियल और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज होती हैं जो जुए लिखों को बिल्कुल भी आपके सर में टिकने ही नहीं देती। इसके इस्तेमाल से आपके सर में जितनी भी जुए लिखे की समस्या है वो बिल्कुल दूर हो जाती है। तो यहाँ पर हम काली मिर्च का इस्तेमाल करेंगे, लेकिन इसको जो है आपको पीस लेना है या आप मार्केट से पीसी हुई काली मिर्च भी लेकर आ सकते हैं। तो अब हम आधा चम्मच करीब पिसी हुई काली मिर्च ले लेंगे और सब चीज़ों को अच्छे से ऐड कर लेंगे।
तो अब ये नुस्खा अच्छे से बनकर तैयार हो चुका है। हेयर वॉश करने के एक घंटा पहले आपको जो है इस नुस्खे को तैयार करके इसको अप्लाई करना है। बालों की जड़ों में इसको ज़्यादा से ज़्यादा आपको अप्लाई करना है। इसको अप्लाई करने के बाद आपको जो है इसको सिर्फ़ एक घंटे के लिए इसी तरीके से छोड़ देना है और उसके बाद अपने हेयर्स को आपको वॉश कर लेना है और फिर जब आपके बाल सूख जाएँ तो उसको आपको जो है कंघी करना है। कंघी जब आप करेंगे तो आप देखेंगे कितनी आसानी से आपके जो बाल हैं उससे सारी जुए और लीखें बिल्कुल बाहर आ जाएँगी। हफ़्ते में तीन दिन भी अगर आप इस नुस्खे का इस्तेमाल करेंगे तो आपको जो है इसके गजब के रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। तो अगर आप लोगों को ये नुस्खा अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें।